हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने शहीद हरि सिंह के घर पहुंचकर परिवार को दी सांत्वना। शहीद हरि सिंह की माता व पत्नी से भी मिलकर उन्हें दी सांत्वना। पूरा देश हरि सिंह के परिवार के साथ। शहीद के परिवार को 50 लाख रुपए की सहायता राशि व परिवार के एक सदस्य को नौकरी देगी सरकार। पाकिस्तान को जवाब देने के लिए सरकार पूरी तरह तैयार। और उन्होंने क्या कुछ कहा, ये देखते हैं रिपोर्ट।
अटाली गांव फरीदाबाद में हवलदार संदीप पुलवामा की ये जो दर्दनाक घटना हुई है, उसमें हमारे भी हरियाणा के दो जवान शहीद हुए, जिसमें एक ये रामगढ़ गांव के हवलदार हरि सिंह वो शहीद हो गए। ऐसे एक सिपाही हरि सिंह और ऐसे एक, और आज मैं दोनों के परिवारों में सांत्वना देने के लिए आया था। हमें इन शहीदों के ऊपर पूरा गर्व है कि देश के ऊपर इन्होंने अपनी जान गंवाई है। अब इनकी स्मृति में जो भी कुछ हमारे गांव की ओर से डिमांड आएगी, उनकी स्मृति में कुछ ना कुछ करेंगे। उनके परिवारों की सहायता के नाते से हमारा जो नियम है 50 लाख रुपए की राशि और साथ में किसी परिवार के एक सदस्य को नौकरी। देखिए, कुछ जो बातें होती हैं वो डिप्लोमेटिक जिस प्रकार के जो सारे विषय रहते हैं उस नाते से उन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए, लेकिन पाकिस्तान के ऊपर कार्रवाई करने का जो प्रधानमंत्री जी ने सेना को एक आदेश दिया है कि समय और अपने हिसाब से योजना बना करके निश्चित रूप से उसके खिलाफ कार्रवाई करें और इन आतंकवादियों को भी कुचलने के लिए, आतंकवादियों को भी सबक सिखाने के लिए जो कार्रवाई उचित होगी वो जरूर होगी। प्रधानमंत्री जी से मैं भी निवेदन करूंगा कि खास करके जो डिमांड आ रही है कि कश्मीर के अंदर जो पत्थरबाज हैं, जो इस प्रकार आतंकवादी घटनाओं में अंजाम देते हैं, उनके खिलाफ भी कोई ना कोई कार्रवाई की जाए।
सर, हरि सिंह अकेले थे एक परिवार के कमाने वाले। हरि सिंह जो शहीद है, अकेले कमाने वाले थे। सरकार की सहायता कितनी मिल पाएगी इस परिवार?
मैंने बताया कि 50 लाख रुपए की नगद राशि जो उनके, कुछ उनके माताजी के नाम, कुछ उनकी पत्नी के नाम, उनके बच्चे के नाम, तीनों के नाम से होगी। और परिवार के एक सदस्य को, हमारे यहाँ तो इनकी पत्नी ही है जो नौकरी लायक है, उनकी पत्नी को पक्की नौकरी दी जाएगी।
देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरें देखिए प्रातःकाल गुड मॉर्निंग इंडिया सिर्फ 24 आवर्स टुडे न्यूज़ पर।
हरिद्वार जिले के ज्वालपुर थाना की पुलिस ने बाइक चोर गिरोह का पर्दाफाश किया है, जिसमें 3 चोरों को गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से पुलिस ने 12 बाइकें बरामद की है, जो कि बहादराबाद, ज्वालपुर, बिजनौर और दिल्ली से चुराई गई थी। पुलिस पूछताछ कर रही है, हो सकता है और भी बाइकें इनके पास से बरामद हो। इनके साथ कोई और भी तो शामिल नहीं है, इसकी भी पूछताछ की जा रही है। हरिद्वार के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक जरमे खंडूडी का कहना है कि जिन 3 लोगों को गिरफ्तार किया गया है, इनके पास से 12 बाइकें बरामद है। पुलिस टीम को 2500 रुपए के इनाम दिए गए हैं। एसएसपी जन्मे खंडूडी ने बताया कि पकड़े गए चोरों को न्यायालय में पेश कर जेल भेजा गया और जरूरत पड़ी तो रिमांड पर लाया जाएगा। पकड़े गए बिजनौर के आरोपी राम नारायण का कहना है कि वे पारिवारिक मजबूरियों के चलते 3-4 महीने से इस काम को कर रहे हैं।
नाम क्या नाम है बता, कहाँ का रहने वाला राम?
राम नारायण। बिजनौर का।
गिरफ्तारी हुई है, क्या मामला है बता?
बस 2 बाइक मैंने इसके साथ में उठाई है और 2 इसके साथ में उठाई है, बस सभी यही बात है।
कब से कर रहे हैं, कब से कर रहे हैं इस काम को और कैसे करते हो बताओ?
कल 3-4 महीने हो गए। मतलब तो घर पे आर्थिक स्थिति के कारण ये काम करना पड़ा सर।
कैसे चोरी करते हो बाइक को, कैसे लेके जाते हो, मतलब खोलते कैसे हो ताला जब लॉक लगा होता है?
बस पिला हटाए उसका और अपना एक चाबी थी तो उससे खोला था बस।
कहाँ कहाँ से चोरी की है? जैसे यूपी की बता रहे हैं और भी जगह की है, कहाँ कहाँ से चोरी?
यूपी के नजियाबाद के हों और 2 यहाँ की हैं मेरे साथ में जो।
जनपद पीलीभीत के तहसील कलीनगर में खतौनी के निर्धारित शुल्क से अधिक वसूली करने को लेकर अधिवक्ता संघ के अध्यक्ष के साथ तहसीलदार ने अभद्र व्यवहार किया था, जिसको लेकर अधिवक्ता आग बबूला हो गए और तहसीलदार को हटवाने का निर्णय ले लिया। तभी से तहसीलदार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए तहसीलदार हटाओ की मांग करते के बाद लोग धरने पर बैठ गए और कलमबंद हड़ताल कर दी। आज 8वें दिन भी वकील अपनी जीत पर अड़े हुए नजर आए।
तहसीलदार तहसीलदार जय सिंह यादव, जय सिंह यादव, तहसीलदार, अधिवक्ता संघ, अधिवक्ता संघ।
वकीलों ने कलमबंद हड़ताल जारी रखी, जिससे क्षेत्र के फरियादों को हड़ताल के चलते दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
राम प्रकाश नाम है हमारा, सब शुभ नाम, और कलीनगर के रहने वाले हैं, वार्ड नंबर 5 के।
क्या समस्या तहसील में है?
तहसील में सर प्रार्थना पत्र लिखवाने के लिए भटक रहे सुबह से, और इसीलिए प्रार्थना पत्र नहीं लिखा जा रहा है।
क्यों?
क्यों सर, यहाँ पर सारे वकील लोग हैं वो हड़ताल पर बैठे हुए हैं, इसी कारण बस कोई काम नहीं हो पा रहा है। सुबह से भटक रहे हैं यहाँ।
कि मुझे मेरा कारड पे रमेश ने 10-10 रुपए भी मुझसे लिए थे, आधार कार्ड की फोटो कॉपी भी मांगी थी।
रमेश कौन है जी?
रमेश हमारे कोटेदार है, तो कहा कि फोटो कॉपी दो आधार कार्ड, तो मैंने फोटो कॉपी भी दी। अब हमारा कार्ड बन के तो आ गया है, मगर हमारा आधार नहीं चढ़ा है। अब मैं यहाँ पर ही भटक रही हूँ, मैं बहुत परेशानी उठा रही हूँ। और वकील साहब सब अपने हड़ताल में बैठे, मेरी कोई एप्लीकेशन लिखने वाला नहीं है जो मुझे कुछ मदद मिल सकती है।
आपको बता दें कि वकील तहसील से बाहर कुर्सियों पर बैठकर धरने पर डटे हैं। तहसील पूरनपुर के वकीलों ने कलीनगर पहुंचकर चल रहे धरने में शामिल होकर तहसीलदार को यहां से हटाने की मांग की और तेज कर दिया, लेकिन प्रशासन ने अभी तक इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया है। तहसीलदार विजय त्रिवेदी ने पत्रकारों से बात करते हुए बताया कि मेरे द्वारा अधिवक्ताओं के साथ किसी प्रकार का दुर्व्यवहार नहीं किया गया है। अधिवक्तागण मामले को लेकर केवल प्रतिष्ठा से जुड़े हुए हैं।
8वां दिन है। 13 तारीख से हम लोग कार्य बहिष्कार में बैठे हैं, लेकिन अभी तक हम लोगों की कोई भी समस्या का समाधान नहीं निकला है। और तहसील में भ्रष्टाचार अब भी चरम सीमा पे है। कोई भी अधिकारी या कर्मचारी की किसी भी फरियादी जितने आए हैं उनकी बात सुनने को तैयार भी नहीं है। और यहाँ एप्लीकेशन लिखाने के लिए फरियादों को घुमा दे रहे हैं कि एप्लीकेशन लिखवा के लाओ, लेकिन जब हम लोग हड़ताल पे हैं तो कैसे हम उनकी एप्लीकेशन लिखें।
अभी तक कोई ज्ञापन आपने किसी को नहीं सौंपा, क्या वजह है?
हम लोग डीएम साहब को ज्ञापन देने गए थे परसों, लेकिन वहाँ डीएम साहब उस समय मिल नहीं पाए, इसलिए अब हम आगे प्रोग्राम बनाएंगे डीएम साहब को ज्ञापन देने के लिए।
क्या क्या मांगे हैं आपकी धरना को लेके?
हम तहसील से भ्रष्टाचार को ख़त्म करना चाह रहे हैं और तहसीलदार की जो तानाशाही है उसे ख़त्म करना चाह रहे हैं और तहसीलदार को यहाँ से हटना चाहिए।
जल्द ही लेकर हम आ रहे हैं आपके लिए गली मोहल्ले की न्यूज। देखना ना भूलिए सिर्फ 24 आवर्स today news पर। कश्मीर के पुलवामा जिले में हुए आतंकवादी हमले के विरोध में आज जालौन के कोंच नगर में मदरसा गुलशन ए मुस्तफ़ा के बैनर तले एक श्रद्धांजलि सभा आयोजित की गई, जिसमें सैकड़ों मुस्लिम लोगों ने 2 मिनट का मौन धारण कर शहीदों को श्रद्धांजलि दी, जिसमें समाजसेवी हाजी रहमत इलाही कुरैशी ने मीडिया से बातचीत में बताया कि वह सरकार से मांग करते हैं कि दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया जाना चाहिए और हमारे जो जवान शहीद हुए हैं जिससे हम उनका बदला ले सके। उन्होंने कहा कि इसके लिए सरकार यदि मौका दे तो अपने बच्चों को फौज में भेजने को तैयार हैं। इसके साथ ही सरकार से दरख्वास्त है कि हम कोचवासी भी तन मन धन से देश के साथ हैं।
कि भारत सरकार को हमें ये बताएं, ये घटना जो वही है 42 शहीद जो हुए हैं, बड़ा कष्ट का विषय है। हम तो ये चाहते हैं कि हम हिंदुस्तानी हैं और हिंदुस्तानी रहेंगे, और ना उसमें कोई जात ना पात का कोई सवाल नहीं होता। अगर इसकी ज़रूरत हम जैसे हिंदुस्तानियों को ज़रूरत पड़े उसके लिए हम तैयार हैं। और अगर सरकार मेरा लड़का भी मांगे सेना के लिए, मैं अपने बच्चे को देने के लिए तैयार हूँ। वो पाकिस्तान को मुँह तोड़ जवाब होना चाहिए। ये नहीं कि 5 साल गुजर गई बस उनका हमले पे हमले बर्दाश्त हो रहे हैं। जब हम पे बर्दाश्त नहीं हो रहा तो प्रधानमंत्री को कैसे बर्दाश्त हो रहा है, इसका जवाब देना चाहिए। वो जनता उनके साथ है, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, कोई भी बिरादरी हो, इसमें कोई जात पात नहीं होती। जो हमारे हिंदुस्तान के खिलाफ बोलेगा उसको कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हिंदुस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद।
अच्छा, सरकार से क्या अपील करना चाहेंगे? सरकार से क्या अपील करना चाहेंगे?
सरकार से ये अपील है, इनको मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए सरकार को। अब सोचने का विषय नहीं है, क्योंकि इनके हमले बर्दाश्त करते करते बहुत काफ़ी दिन हो गए। जब हम लोगों को बर्दाश्त नहीं हो रही तो नेताओं को कैसे बर्दाश्त हो रही। अगर बेवाओं की अगर पूछी जाए उनकी बेवाओं को क्या तकलीफ होती है, अगर नेता अपने बच्चों को भेजे शहीदी पर, वो जब पता चले कि बेवाओं की क्या तकलीफ होती है, उनके परिवार को क्या तकलीफ होती है, उनके माँ को क्या तकलीफ होती है, उनको पिता को क्या तकलीफ होती है। जब नेताओं को बच्चे शहीदी पे जंग के लिए जाएंगे तब उनको एहसास होगा कि बेवा की क्या तकलीफ होती है। हमारा यही उद्देश्य है, सरकार इसके पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करे, उनको मुँह तोड़ जवाब दे।
अनूप शहर में मंगलवार को गल्ला व्यापारी के मुनीम की गोली मारकर लूट की गई है, जिसके कारण व्यापारियों ने मंडी को अनिश्चित काल के लिए बंद कर रखा है। व्यापारियों से बात करने आए अनूप शहर विधायक संजय शर्मा से कुछ बातचीत हुई, इसमें उन्होंने बताया कि लूट का खुलासा जल्द से जल्द किया जाएगा।
ये दुखद घटना है और व्यापारियों के साथ इस तरह की घटनाएं पूरे ज़िले में कहीं हो नहीं रही हैं। और यहाँ पर लगातार दो जिस तरह की वारदातें हुई हैं, उससे मूलतः ये दिखने में लग रहा है कि ये कोई इंटरनल आदमी का भी हाथ है जिसने जानकारियाँ दी। और गिरोह की संभावना तो ऑब्वियसली होगी ही, लेकिन कोई अंदर का आदमी इसमें सूचना दे रहा है। और जो मॉडस ऑपरेंडी है उससे भी ये लग रहा है कि एक ही ग्रुप के द्वारा काम किया गया जिसको लगातार यहीं से सूचनाएं दी गई हैं। कुल मिलाकर के अपराध है और हमारा काम है इस पर नियंत्रण करना। पुलिस पूरी तरह से कोशिश में लगी हुई है। Crime ब्रांच की टीम एक पूरी यहाँ बुलंदशहर से अनूपशहर आकर टिकी हुई है और एसएसपी साहब ने ये कहा है कि उसको हम 72 घंटे के अंदर इसमें कुछ ना कुछ कामयाबी हमको मिलेगी।
व्यापारियों में जो भय का माहौल बना हुआ है, उस भय के माहौल को दूर करने के लिए आपके या पुलिस स्तर से क्या कार्रवाई की जा रही है?
जो कुछ चीज़ें हमसे अभी चर्चा हुई, हमने बात भी करी, कुछ डायल 100 की शिकायत थी, वहाँ भी हमने एडीजी साहब से बात की और यहाँ पुलिस की भी एक दरोगा और दो तीन सिपाही का यहाँ पर एक बैठना तय किया है। कुल मिला के भय तो तभी खत्म होगा जब ये लूट खुलेगी और तभी व्यापारी वापस अपने मनोबल को वापस उनको मिलेगा।
नहीं, यही तो जिम्मेदारी आपकी है कि इनका भय खत्म हो।
हाँ, आपको बताया ना कि 72 घंटे का समय दिया है। टीम लगातार इस पर Crime विभाग की काम कर रही है। मुझे लगता है हमें इसमें कामयाबी मिलेगी जल्दी।